नमस्कार, मैं ARJUN TUKARAM LAD, TGT Hindi, Jawahar Navodaya Vidyalaya, Barpeta, Assam. बच्चों, आज हम एक छोटा सा बल्कि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं और इस टॉपिक का नाम है नुक्ता। इस टॉपिक का नाम क्या है? नुक्ता। सबसे पहले हम पेन ले लेंगे, तो सुंदर सा पेन, पेन यहां से ले सकते हैं हम। यहां से हम पेन ले लिया, एक मिनट, पीला पेन लेंगे इस बार। ये पेन ले लिया। ये कक्षा दस, एक से लेकर आठ तक के सभी छात्रों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है तथा विविध प्रतियोगिता परीक्षा के लिए भी ये टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है। इसका नाम है नुक्ता। तो नुक्ता उर्दू, वैसे देखा गया तो उर्दू का शब्द है, ये उर्दू का शब्द है जिसका अर्थ होता है बिंदु। इसको डॉट भी बोलते हैं हम, डॉट दे दो, अंग्रेजी में शब्द है डॉट। ये अनुस्वार तथा अनुनासिक के बिंदु से एकदम अलग है। अनुस्वार तथा अनुनासिक का जो बिंदु है उससे क्या है ना, ये अलग है। तो वो ये अनुस्वार तथा अनुनासिक के बिंदु से अलग है। तो अनुस्वार तथा अनुनासिक का बिंदु तो वर्ण के ऊपर लगाया जाता है। जैसे मुझे अंग शब्द देना है तो मैं यहां ये बिंदु लगा दिया, अंग या सुगंध, अगर शब्द नहीं गाना तो मुझे यहां बिंदु लगा दिया मैंने। लेकिन ये बिंदु ऐसे ऊपर लगता नहीं है। ये किसका? नुक्ता ऊपर नहीं लगता है। तो नुक्ता, ये जमाना शब्द मुझे दिया, ये ऐसा नीचे लग जाता है। लेकिन कुछ गिने चुने शब्दों के मतलब वर्णों के नीचे ही लगता है। और देखिए नुक्ता कुछ वर्णों के नीचे लगता है, जैसे क है, ख है, जैसे कानून है, कानून शब्द है तो क के नीचे ये लग जाता है। तो ये देखिए वर्णों के नीचे लगता है, उसके दाई और वर्णों के नीचे लगता है, इसको नीचे उसके पैर में लगता है, तो ये ऊपर न लगकर नीचे लगता है। नुक्ता में और अनुस्वार तथा अनुनासिक के बिंदु में क्या अंतर है, ये अंतर आपको स्पष्ट होना चाहिए। नहीं तो हम नुक्ता कहाँ लगाना है ये हम भूल जाएंगे और परीक्षा में हम नुक्ता लगाओ बोल दिया तो उसके सर के ऊपर लगा देंगे, हमारा सारे मार्क्स गड़बड़ हो जाएगी, कटे कट जाएंगे।
देखिए, आगत व्यंजन ध्वनियों के आसपास की व्यंजन ध्वनियां तथा वर्ण हिंदी में पहले से ही थे, अतः इनके लिए अपने परंपरागत, मतलब जो अपने हिंदी के व्यंजन वर्णों के नीचे बिंदु तथा नुक्ता लगाकर नए वर्ण बनाए, बना लिए गए। ये वर्ण निम्न प्रकार से हैं। ये हमारे परंपरागत, मतलब हिंदी के, हिंदी के परंपरागत क ख ग घ, क ख ग ज फ और नवनिर्मित। अब देखिए, जो अरबी फारसी या विदेशी भाषाओं के जो शब्द आ गए या वर्ण आ गए, वो ध्वनि आ गई है, उनके लिए हमने क्या कर दिया, ये नुक्ता लगाकर इनका क ख ग ज फ, इस प्रकार हमने क्या कर दिया, इसको अलग बना दिए। अब ये नुक्ते, नुक्ता या नीचे के बिंदु के माध्यम से हमें आ, किस बात का पता चलता है कि ये ध्वनियां आगत है, मतलब दूसरी भाषाओं से हैं, ये शब्द दूसरी भाषाओं से हैं, ये शब्द दूसरे अरबी फारसी भाषाओं के शब्द हैं, अंग्रेजी भाषाओं के शब्द हैं या अन्य विदेशी भाषाओं के शब्द हैं जो हमने स्वीकार किए हैं और उनके लिए हमने नुक्ता लगाकर विशेष ध्वनियों का निर्माण करके दे दिया। तो चलो, आपको जहां तक ध्वनियों के उच्चारणगत अंतर की बात आती है वो इस प्रकार है। अब एक नुक्ता लगाने से किस प्रकार के उच्चारण हो जाते हैं इनके, बहुत कठिन काम है। आ, जिनको मतलब अरबी फारसी या उर्दू भाषा आ, या मूल हिंदी भाषिक जो है ये अच्छी तरह से इसका उच्चारण कर सकते हैं, आ, लेकिन अन्य भाषा के लोगों को उच्चारण करते समय हम देखते हैं कि एक जैसा उच्चारण हो जाता है, बहुत कठिन काम है। लेकिन अगर आप रेडियो या कहीं संवाददाता बन रहे हैं या कहीं अच्छी जगह पर आप जा रहे हैं तो आपको ये इनका सही उच्चारण होना बहुत ही आवश्यक होता है, ताकि बच्चों को भी ये उच्चारण करवाए, आप भी खुद भी ये उच्चारण करें, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण होता है। ये क कंठ तालव्य अल्पप्राण अघोष है, ये क अलजिवाय अघोष है, ये कंठ ख है जो कंठ महाप्राण है अघोष है, थोड़ा सा फर्क है, ये भी कंठ है, गले का, गले से उच्चारण हो जाता है, वो भी महाप्राण है, वो भी अघोष है, मतलब एक जैसे ही है दोनों, दोनों का उच्चारण स्थान अलग है, लेकिन इनसे बने हुए शब्द में मात्र अंतर है। इनका उच्चारण स्थान भी अगर एक जैसा है तो इनसे बने हुए शब्द में अंतर है, या इनके उच्चारण में भी अंतर है। तकनीकी तौर से हम इसको समझ नहीं पाए तभी, लेकिन उनमें अंतर है।
ग कंठ्य अल्पप्राण सघोष, कंठ्य अल्पप्राण ये भी सघोष है। ज तालव्य अल्पप्राण सघोष, तालव्य अल्पप्राण सघोष। फ कंठ्य अल्पप्राण अघोष, ये दंतोष्ठ फ फ फ फ फ, थोड़ा सा फर्क ही है। फ फ दंतोष्ठ, दांत और ओठ का मिलन होकर ये महाप्राण भी है, अघोष है। इस प्रकार के क ख ग ज फ, क ख ग ज फ, इस प्रकार का इनका उच्चारण थोड़ा सा अंतर है, ज़्यादा अंतर नहीं है। अगर इसका हम बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो इसके अंतर को हम समझ पाएंगे। उपर्युक्त अंतर उच्चारण स्थान तथा उच्चारण प्रयत्न के आधार पर है। हो सकता है कि उपर्युक्त तकनीकी अंतर समझ में न आए, पर इन दोनों में स्पष्ट अंतर है। निम्न उदाहरण से भी समझा जा सकता है कि किस प्रकार का इनका अंतर है। उदाहरण देता हूं मैं यहां कि हिंदी के व्यंजन और आगत व्यंजनों से बनने वाले जो शब्द है उनके अर्थ में अंतर कैसे हैं। ये ताक मतलब ताकना, ताक, ताक मतलब ताकना, देखना, है कि नहीं। यहां ताक दीवार में बना आला, दीवार में बना आला, खाना, खाना। ये देखिए भोजन, ये अलमारी, बाग, बाग, सजा, सजा, फन, फन, हुनर है। देखिए ये फन सांप का फन, ये फन हुनर, कला, कलाबाजी उसकी, क्या हुनर है इस बच्चों में, ऐसा बोल देते हैं। सजा, दंड, बाग, बगीचा, खाना, अलमारी, ताक। लेकिन ये ताक, खाना, बाग, सजा और ये फन, ये इस इन शब्दों में अंतर है। बच्चों आपको परीक्षा में कैसे कि निम्नलिखित शब्दों में उचित स्थान पर नुक्ते का प्रयोग कीजिए, ऐसा क्वेश्चन परीक्षा में ज्यादातर पर आ जाता है। इस प्रकार स्पष्ट हो गया कि नुक्ता ही वह चिन्ह है जो परंपरागत व्यंजनों और आगत व्यंजन के लिए लिखित रूप में अंतर करता है। आशा है कि सभी लोग उसका उच्चारण सही ढंग से करें या करवाएं और छात्र छात्रों की सुविधा के लिए भी नीचे हम कुछ उदाहरण दे रहे हैं, तो ये उदाहरण भी आप देख सकते हैं। क कलम, कुरान, किला, कायदा, कानून, कुर्बानी, ख्याल, ख्वाब, खूब, खाना, खराब, खिलाफ, खाक, गम, गैर, गायब, बाग, जोर, ज़रूरी, जायका, जाहिर, फायदा, कर्ज, फर्शी, फसाना, फासला आदि शब्द हम यहाँ दिए हैं। ये शब्द आपके प्रैक्टिस के लिए काम आ जाएंगे। तो इसके ऊपर का गृह कार्य, ऐसा परीक्षा में ऐसा ही प्रश्न आ जाता है, निम्नलिखित शब्दों में नुक्ता का उचित प्रयोग कीजिए। तो यहाँ खून है तो बस यहाँ ऐसा नुक्ता देना है, फारसी है तो यहाँ नुक्ता देना है, कयामत है तो यहाँ दे देना है, जलील है तो ज के नीचे देना है, फसाना है तो फ के नीचे देना है, कानून है तो कानून के नीचे, खील के नीचे, खान खा के नीचे। आप एक नोटिस कीजिए या बार बार एक निरीक्षण कीजिए कि कौन से ऐसे शब्द हैं जिनके नीचे ही ये नुक्ता लग देता है। ख है, फ है, क है, ज है, हाँ, ख, फ, ज, ग, ऐसे दो एक शब्द है, एक ऐसे चार पांच ध्वनियां हैं जिनके नीचे ही इस प्रकार का ये नुक्ता लग जाता है। इसको भी आप ध्यान देना है, नहीं तो किसी भी शब्द के नीचे नुक्ता देते रहना नहीं है। ये देखिए, यही नवनिर्मित है, इनको ध्यान रखिए। क, ख है, ग है, फ है, ज है, इनके नीचे ही ये नुक्ता लग जाता है, तो इनको भी थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए। और निश्चित इसका परीक्षा में हो या अपने जीवन में हो या भाषा में हो या परीक्षार्थी के रूप में हो, आप इसका ज़रूर उपयोग कीजिए। तब तक के लिए मैं आपको यहाँ यहाँ धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ मेरा ये पाठ समाप्त हो जाता है। किसी भी प्रकार का आपका प्रॉब्लम है तो eight four seven four eight seven triple two three में संपर्क करें। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है। अगर अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक कीज लाइक कीजिए या उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और क्योंकि आने वाले वीडियो हो ये आपके माध्यम तक पहुंच जाए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपके पास जाना ये मेरा उद्देश्य है। क्योंकि यहाँ मैं कोई प्रोफेशनल या पैसा कमाने के लिए चैनल नहीं चलाता हूँ, क्योंकि ये नॉलेज आपके पास जाना बहुत ही आवश्यक है। धन्यवाद।